तो गाइस, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 11 सितंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारी daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से current affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है इसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं। ये सभी मटेरियल आपको हमारी current affairs funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधी यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। साथ ही आपको बता दें कि 4 सितंबर से 9 सितंबर तक के बीच के जो Current Affairs हैं वो अब 10 सितंबर से जो हमारे Current Affairs फिर से शुरू हो गए हैं इन्हें में कवर किया जाएगा। तो आने वाले जो Current Affairs सेशंस हैं ये आपके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे, क्योंकि 4 से 9 सितंबर तक के Current Affairs इन्हीं Current Affairs सेशंस में अब इंक्लूड किए जाएंगे। And we appreciate your patience. तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। The first ever King Chilli Festival was organised in which state? पहला किंग चिली फेस्टिवल किस राज्य में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है नागालैंड। आपको जानना चाहिए नागालैंड के कोहिमा डिस्ट्रिक्ट के सियामा विलेज में नागा मिर्च यानी कि किंग चिली फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया है। ये फेस्टिवल पहली बार ऑर्गेनाइज किया गया। आपको जानना चाहिए जो नागा मिर्च है या फिर किंग चिली जिसको आप बोलते हैं, ये वर्ल्ड की हॉटेस्ट चिली है। यदि हम स्कोविल हीट यूनिट्स पर बात करें जो कि मिर्च की स्पाइसनेस के बारे में बताता है, तो उस पर ये वर्ल्ड की हॉटेस्ट चिली है। इसको राज मिर्चा, भूत जोलोकिया या फिर गोस्ट पेपर के नाम से भी जाना जाता है। साल 2008 में इसको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन यानी कि जीआई सर्टिफिकेशन भी दिया गया है। ये सोलानेसी फैमिली के जीनस कैप्सिकम से बिलोंग करती है। नागालैंड के बारे में आपको जानना चाहिए, कैपिटल कोहिमा है, चीफ मिनिस्टर नेपियो रियो है, गवर्नर यहाँ के जगदीश मुखी हैं जो कि एडिशनल चार्ज यहाँ पर निभा रहे हैं। ये वैसे आसाम के गवर्नर हैं। यहाँ की अगर हम लेजिस्लेचर की बात करें तो यूनिकैमरल असेंबली है, 60 सीट्स हैं। और पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करें तो राज्यसभा की एक सीट है, लोकसभा की एक सीट है। काफ़ी महत्वपूर्ण करंट काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्ट ये है कि माउंट सारामती ये हाईएस्ट पीक है नागालैंड की। कई बार एग्जाम्स में पूछी गई है, खास करके SSC एग्जाम्स में। Who launched the Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan to reinvigorate the mission of the TB elimination from the country by 2025? 2025 तक देश से टीबी उन्मूलन के मिशन को फिर से मजबूत करने के लिए प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान का शुभारंभ किसने किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है द्रौपदी मुर्मू।
अच्छा, ये जो आप शब्द देख रहे हैं क्वेश्चन में री इन्विगोरेट, इसका मतलब होता है फिर से किसी चीज़ में जान डाल देना, एनर्जी डाल देना, ठीक है, ये मतलब होता है। तो देखिए प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू, इन्होंने प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान को लॉन्च किया है, क्योंकि भारत का टारगेट है 2025 तक देश से टीबी को एलिमिनेट कर देना। साथ ही इन्होंने निक्षय 2.0 इनिशिएटिव को भी लॉन्च किया है। याद रखिएगा, एग्जाम में पहले भी पूछा गया है निक्षय इनिशिएटिव किससे संबंधित है, तो ये टीबी से संबंधित है। तो ये एक तरह का पोर्टल है जिसमें कि डोनर्स अपनी तरफ से जो भी योगदान देना चाहें टीबी ट्रीटमेंट के लिए, जो लोग टीबी का ट्रीटमेंट करा रहे हैं उनको जो सहायता चाहिए वो सहायता देना चाहते हैं यदि डोनर्स, तो इस प्लेटफॉर्म को, इस पोर्टल को यूज़ कर सकते हैं। तो याद रखिएगा निक्षय पोर्टल टीबी से संबंधित है। बाकी अगर हम टीबी की बात करें यानी कि ट्यूबरकुलोसिस की, तो ये जो बैक्टीरियम है जिसका नाम माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है, इसके द्वारा होता है और यूजुअली ये लंग्स को इफेक्ट करता है। बाकी किडनी, स्पाइन, ब्रेन इनको भी इफेक्ट कर सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा लंग्स को ये प्रभावित करता है। बाकी आपको ये जानना चाहिए, यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक टारगेट सेट किया था कि 142 टीबी केसेस पर 1 लाख पॉपुलेशन हम 2020 में अचीव करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। काफ़ी केसेस आए थे 190 के आसपास। और साथ ही ये कहा था कि 2023 में 77 और 2025 तक 44 केसेस हम जो है अपना टारगेट सेट करते हैं। तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के टारगेट हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। The Department of Science and Technology has announced the setting up of India's first dark sky reserve at which location? विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने किस स्थान पर भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व स्थापित करने की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है हानले। तो देखिए एक तरह का पहला इनिशिएटिव है जो कि department of science and technology द्वारा लिया जा रहा है। ये लद्दाख के हानले में अगले तीन महीनों में इंडिया की फर्स्ट डार्क स्काई रिजर्व को सेटअप करने जा रहे हैं। आपको बता दें हानले ये सी लेवल से 4500 मीटर्स की हाइट पर है और यहाँ पर टेलीस्कोप्स भी हैं और इसको one of the world's most optimal sites for astronomical observations के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर जो नाइट स्काई सेंचुरी है ये चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के रूप में ही इसको स्थापित किया जाएगा। आपको बता दें जो चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट नेचर रिजर्व है। अब डार्क स्काई रिजर्व क्या होता है? देखिए डार्क स्काई रिजर्व इस तरह के एरिया में स्थापित किया जाता है या फिर इस तरह का एरिया जहाँ पर नेचुरल लाइट ही पड़ती हो, यानी कि आर्टिफिशियल लाइट वहाँ पर ना आती हो, केवल नेचुरल लाइट आती हो, रात को घने घना अंधेरा हो और उसमें जो सितारे हैं उनकी लाइट आती है, नेचुरल लाइट आती है, तो उसको बोलते हैं dark sky reserve. I hope आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। देखिए जैसा लिखा भी है A place that has policies in place to ensure that a tract or land, tract of land or region has minimum artificial light interference. जो आर्टिफिशियल लाइट होती है जैसे बल्ब वगैरह की, ठीक है, ये सब ना पड़े, घना अंधेरा है और सितारों की लाइट से पूरा एरिया जो है जगमगा रहा हो। यहाँ से आप तारामंडल भी जो है काफ़ी स्पष्ट दिखाई देता है और पूरे, अ, 12 महीने जो स्काई है वो काफ़ी क्लियर रहता है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो इंटरनेशनल डार्क स्काई एसोसिएशन है ये US based non profit organisation है। यही इंटरनेशनल डार्क स्काई प्लेसेस को जो है सेटअप करती है, डेजिग्नेट करती है। Which Supreme Court justice was appointed the executive chairman of the National Legal Services Authority NALSA by President Draupadi Murmu? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के किस न्यायाधीश को राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण यानी कि नालसा का कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़। तो देखिए जो हमारी प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट जज जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ को NALSA national legal services authority का नेक्स्ट एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन नॉमिनेट किया है। आपको बता दें जस्टिस चंद्रचूड़ इस पोजीशन को लेंगे क्योंकि इससे पहले जो इस पोजीशन पर थे जस्टिस यू यू ललित, ये अब भारत के उनचासवें चीफ जस्टिस बन चुके हैं। आपको भी जानना चाहिए कि नालसा इसको लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज़ एक्ट 1987 के तहत कॉन्स्टिट्यूट किया गया था ताकि जो वीकर सेक्शंस हैं हमारी सोसाइटी को उनको फ्री लीगल सर्विसेज प्रोवाइड की जा सकें। आपको ये भी जानना चाहिए कि जब हमारे मौजूदा जो सी जे आई हैं यू यू ललित, इनके रिटायरमेंट के बाद fiftieth chief justice of India नवंबर 2022 से जस्टिस चंद्रचूड़ होंगे। Which one among the following cities has not joined the UNESCO Global Network of Learning Cities? निम्नलिखित में से कौन सा शहर UNESCO Global Network of Learning Cities में शामिल नहीं हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है बेंगलुरु। आपको जानना चाहिए तेलंगाना से वारंगल और केरल से त्रिशूर एंड नीलांबूर, इन्होंने UNESCO Global Network of Learning Cities जिसे जी एन एल सी कहते हैं इसको ज्वाइन कर लिया है। तो भारत की ओर से पहली बार, अ, कुछ सिटीज़ इसमें शामिल हुई हैं जो UNESCO Global Network of Learning Cities है इसमें शामिल हुई हैं। तो हाल ही में 44 कंट्रीज से 77 सिटीज़ को इसमें इंक्लूड किया गया है, जिसमें कि भारत से 3 सिटीज़ हैं। आपको जानना चाहिए 6 फीचर्स होते हैं। यदि किसी सिटी को आप लर्निंग सिटी डिफाइन करने हैं तो उसके 6 फीचर्स होते हैं, आपके सामने लिखे भी हैं, देख सकते हैं। Effectively mobilise their resources in every sector to advocate inclusive learning, revitalizes learning in families and communities. तीसरा है facilitate learning for and at work places. चौथा है extend the use of modern learning technologies. Fifth है augments quality and excellence in learning. And sixth है foster culture of learning throughout life.
आपको जानना चाहिए जो UNESCO global network of learning cities है, ये एक इंटरनेशनल नेटवर्क है जिसमें कि वे सिटीज़ होती हैं जो कि अपनी कम्युनिटीज़ में, अपने एरिया में लाइफ लॉन्ग लर्निंग को प्रमोट करती हैं। खासकर कि जो सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनको प्रमोट करती हैं, उनमें भी जो सस्टेनेबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल फोर है जो कि इंश्योर करता है inclusive and equitable quality education and promote करता है life long learning opportunities for all. साथ ही जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इलेवन है जो कि make cities and human settlements inclusive, safe, resilient and sustainable, ठीक है, ये जो एस डी जी इलेवन है इसको प्रमोट करती हैं। तो इस तरह की सिटीज़ को इसमें शामिल किया जाता है। जो यूनेस्को जी एन एल सी है इसको दो हज़ार तेरह में UNESCO institute for life long learning द्वारा लॉन्च किया गया था। World suicide prevention day is observed every year on which day? विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी है टेंथ ऑफ SEPTEMBER. तो देखिए वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे ये हर साल दस सितंबर को मनाया जाता है। International association for suicide prevention and world world health organisation इनके द्वारा ये वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे साल दो हज़ार तीन में स्थापित किया गया था। आपको बता दें पूरे वर्ल्ड में हर साल लगभग सात लाख तीन हजार लोग सुसाइड करते हैं। अच्छा, तीन साल इसका सेम ही थीम है दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार तेईस तक, ये है क्रिएटिंग होप थ्रू एक्शन। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि वर्ल्ड फर्स्ट एड डे ये हर साल सितंबर का जो सेकंड सैटरडे आता है उस दिन सेलिब्रेट किया जाता है। तो इस बार ये दस सितंबर को हुआ है, ठीक है। तो वर्ल्ड फर्स्ट एड डे ये दस सितंबर को इस बार मनाया गया है under the theme life long first aid. The late Cyrus Mistry, the former chairman of Tata Sons, established which venture capital firm in 2018? पूछा है कि टाटा सन्स के पूर्व अध्यक्ष साइरस मिस्त्री दिवंगत ने दो हज़ार अठारह में किस उद्यम पूंजी फर्म की स्थापना की? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है मिस्त्री वेंचर्स एलएलपी। आप सभी जानते हैं चौवन साल की उम्र में साइरस पी मिस्त्री, इनका हाल ही में निधन हो गया है कार एक्सीडेंट में। अच्छा, आगे लिखा है a scion of the Shapoorji Pallonji group. Scion मतलब होता है जैसे आप कहते हैं ना सिल्वर स्पून लेकर कोई पैदा हो जाए, है ना, या फिर किसी अमीर खानदान का कोई जो वारिस हो या फिर जो बच्चा हो उसको बोलते हैं सियोन। जैसे राहुल गांधी के साथ आप अगर न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो लिखा होता है कांग्रेस सियोन राहुल गांधी, ठीक है। तो ये सब भी याद रखिएगा, पूछ लेते हैं इंग्लिश में। आपको बता दें ये टाटा सन्स के सिक्स्थ चेयरमैन रहे मिस्टर जो साइरस पी मिस्त्री हैं, और साल दो हज़ार सोलह अक्टूबर के महीने में इनको इस पोजीशन से हटा दिया गया था। आपको बता दें रतन टाटा के रिटायरमेंट के बाद दिसंबर दो हज़ार बारह में इन्हें टाटा ग्रुप्स का चेयरमैन बनाया गया था, और नवरोजी सकलतवाला के बाद ये दूसरे टाटा ग्रुप के चेयरमैन थे जिनके सरनेम में टाटा नहीं था। आपको जाना चाहिए पलोंजी मिस्त्री के यंगेस्ट सन रहे और इन्होंने दो हज़ार अठारह में मिस्त्री वेंचर्स एलएलपी की स्थापना की थी।
अगर इनकी डेथ की बात करें तो 4 सितंबर को जब ये उडवाड़ा गुजरात से मुंबई आ रहे थे और जो इनकी मर्सिडीज़ बेंज जीएलसी है तो इसका एक्सीडेंट हो गया डिवाइडर में पालघर, जो कि सूर्या रिवर के ऊपर एक ब्रिज है पालघर में, तो यहाँ पर इनका एक्सीडेंट हो गया। इनकी कार ये डॉक्टर अनाहिता पांडोले ये चला रही थी, इनके साथ जहांगीर पंडोले, अनाहिता पंडोले और डेरियस पंडोले भी इस कार में शामिल रहे। The Indian Navy's new ensign is inspired is inspired by the logo of which famous figure from history. भारतीय नौसेना का नया पताका या फिर जो ध्वज है वो इतिहास के किस प्रसिद्ध व्यक्ति के लोगों से प्रेरित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है छत्रपति शिवाजी। देखिए आप दोनों लोगो देखिए, पहला लोगो अर्लियर है यानी कि जो अब तक यूज होता था, और नीचे है नाउ जो अब लॉन्च किया गया। पहले आप देख रहे हैं दो दो स्ट्रिप है, है ना, जॉर्ज क्रॉस इसको बोलते हैं, और बीच में हमारा सिंबल है, अशोक का जो सिंबल है वो बीच में है, और इधर जो अपर लेफ्ट कॉर्नर में हमारा तिरंगा है। तो ये पहले था, अब यहाँ से ये जो दो स्ट्रिप्स हैं इनको हटा दिया गया है, तिरंगा हमारा वहीं पर है, और इधर आप देख लें एक ऑक्टोगोनल, एक एक ऑक्टोगोनल एक यहाँ पर चिन्ह है, है ना, उसके अंदर हमारा अशोक स्तंभ है, उसके नीचे एंकर है। एंकर समझ रहे हैं, बोट के आगे लगाया जाता है ना, ताकि बोट रुकी रहे, उसको फेंक देते हैं, अटका देते हैं। उसके नीचे नेवी का हमारा यहाँ पर जो मोटो है वो लिखा है। पढ़ेंगे इसको डिस्कस में, डिटेल में आगे देखेंगे। देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जो इंडियन नेवी है इसका नया फ्लैग या फिर ध्वज या एनसाइन इसको कोची में अनावरण किया, आईएनएस विक्रांत को जब इन्होंने इनॉग्रेट किया उसी के साथ ही। तो इस पे जो जो ये लोगो है इस पर छत्रपति शिवाजी महाराज की जो सील है वो शामिल है। आपको बता दें कि मॉडर्न नेवी के फाउंडर कहे जाते हैं भारत में छत्रपति शिवाजी महाराज। कई बार एक क्वेश्चन पूछा भी जाता है SSC वगैरह में कि भारतीय जो मॉडर्न नेवी है उसके फाउंडर कौन रहे, तो छत्रपति शिवाजी महाराज। अच्छा, इसमें जो है जो नवल एनसाइन क्या होते हैं, ये नौसेना या फिर कोई आर्मी जो आर्मी है, ठीक है, इसके जो ध्वज होते हैं ये आपकी नेशनैलिटी बताते हैं। तो आपकी शिप है उसके ऊपर लगे रहते हैं या फिर विमान है उसके ऊपर लगे रहते हैं। तो देखिए जो पहला जो ये ध्वज रहा हमारा, जैसा मैंने आपको बताया, इसमें एक वाइट फ्लैग है और उसमें horizontal and vertical red strips हैं और भारत का एम्बलम भी है। उन दोनों ही जो स्ट्रिप्स हैं उनके इंटरसेक्शन पर मौजूद है, जैसा मैंने आपको बताया। और जो ट्राई कलर है वो कैंटन पर प्लेस्ड है, यानी कि अपर लेफ्ट कॉर्नर पर मौजूद है। अब जो नया ध्वज है उसमें से जो ये सेंट जॉर्ज क्रॉस है इसको हटा दिया गया है, इसके बदले जो छत्रपति शिवाजी महाराज की रॉयल सील है उसको लाया गया है। इसमें जो नेशनल फ्लैग है वो उसी पोजीशन पर है, अपर कैंटन पर, और एक ब्लू कलर का ऑक्टोगोनल शेप है जिसमें कि नेशनल एम्बलम है हमारा, जो कि एक एंकर के ऊपर मौजूद है, और उसी के नीचे इंडियन नेवी का जो मोटो है सम नो वरुणा, ये लिखा हुआ है। अच्छा, जो ये ऑक्टोगोनल शेप है, आप पीछे जाकर फिर से देखिएगा, थोड़ा बैकवर्ड कर लीजिएगा। जो ये ऑक्टोगोनल शेप है इसमें दो गोल्डन बॉर्डर्स हैं, तो ये जो हमारे छत्रपति शिवाजी महाराज की जो सील थी उससे इंस्पायर्ड है। जो ये पूरा गोल्डन बॉर्डर है ये उनसे इंस्पायर्ड है, इंस्पायर्ड है। साथ ही आपको जाना चाहिए कान्होजी आंग्रे, ये मराठा नेवी के कमांडर रहे और एक स्ट्रॉन्ग नेवल फाउंडेशन की स्थापना इनके द्वारा की गई थी। I hope आप ये सब समझ गए होंगे। National Forest Martyrs Day is observed every year on which day? राष्ट्रीय वन शहीद दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन डी है इलेवेंथ ऑफ SEPTEMBER. तो देखिए नेशनल फॉरेस्ट मार्टियर्स डे ये हर साल 11 सितंबर को मनाया जाता है। आपको बता दें साल 2013 में मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट फॉरेस्ट ने ये डिक्लेरेशन दिया था कि 11 सितंबर को नेशनल फॉरेस्ट मार्टियर्स डे मनाया जाएगा। 11 सितंबर ही क्यों? क्योंकि 11 सितंबर 1730 की बात है जब खेरा खे, खेजड़ली मैसेकर, ठीक है, ये हुआ था सत्रह ग्यारह सितंबर 1730 को। एक छोटी सी मैं आपको बात बता रहा हूँ, ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जब हम किसी डे को पढ़ रहे हैं तो उसके पीछे क्या कहानी है ये भी आपको जान लेनी चाहिए। तो देखिए खेजड़ली ट्रीज़ होते हैं, बिश्नोई कम्युनिटी के लिए काफ़ी पवित्र माने जाते हैं। तो इनको काटने का आदेश मिला किंग महाराजा अभय सिंह, जो कि राजस्थान से थे, उनसे। तो लोगों ने ये खेजड़ली ट्रीज़ को काटना शुरू किया, तो उसी का प्रोटेस्ट किया गया यहाँ पर बिश्नोई कम्युनिटी द्वारा, खास करके अमृता देवी के द्वारा, जिन्होंने कि अपना सर ऑफर किया कि आप मेरा हेड ले लीजिए ट्री के बदले। तो जो वर्कर्स हैं उन्होंने उनका सिर कलम कर दिया और साथ ही 350 लोगों को और मार दिया, जिसमें कि अमृता देवी के चिल्ड्रन भी मौजूद थे। तो इससे काफ़ी प्रोटेस्ट भी हुआ। जब राजा को पता चला तो उन्होंने तुरंत जो पब्लिक है उनसे माफ़ी मांगने के लिए कहा, अपने जो भी लोग थे उनसे माफ़ी मांगने के लिए कहा कि आप जो बिश्नोई कम्युनिटी है उनसे माफ़ी मांगिए। तो उसी पर बेस्ड है ये day. What was the theme for International Day of Clean Air for Blue Skies 2022? नीले आसमान के लिए स्वच्छ हवा के अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2022 के लिए विषय क्या था? सही आंसर ऑप्शन सी है द एयर वी शेयर. तो देखिए 7 सितंबर को International Day of Clean Air for Blue Skies celebrate किया जाता है और इसका सबसे पहली बार ये 7 सितंबर 2020 को ऑब्जर्व किया गया था। इस बार 2022 में हम तीसरी बार इस दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं 7 सितंबर 2022 को। थीम रहा इसका द एयर वी शेयर.
International Literacy Day is celebrated each year on eighth September. It was celebrated for the first time in which year? अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस प्रत्येक वर्ष 8 सितंबर को मनाया जाता है। यह पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है 1967। देखिए इंटरनेशनल लिटरेसी डे ये हर साल 8 सितंबर को मनाया जाता है। 26 अक्टूबर 1966 को यूनेस्को ने डिक्लेयर किया था कि ये दिन मनाया जाएगा। अपने जो यूनेस्को का जो जनरल कॉन्फ्रेंस है उसकी फोर्टीन सेशन में डिक्लेयर किया गया था और सबसे पहली बार ये उन्नीस सौ सड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में सेलिब्रेट किया गया। इसका थीम है 2022 में ट्रांसफॉर्मिंग लिटरेसी लर्निंग स्पेसेस। आपको जानना चाहिए कि हम रीजन की बात करें तो साउथ एशिया ये lowest regional adult literacy rate यहाँ पर पाया जाता है 58.6%। इसके बाद सब सहारन अफ्रीका, और यदि हम कंट्री की बात करें तो बुर्किना फासो में जो है लोवेस्ट लिटरेसी रेट है। उसके बाद फिर नाइजर एंड माली आते हैं। As per NCRB data for 2019-2021, which state recorded the highest number of crimes against women in 2021? 2019-2021 के NCRB के आंकड़ों के अनुसार किस राज्य ने 2021 में महिलाओं के खिलाफ सबसे अधिक अपराध दर्ज किए? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश। देखिए NCRB ने अपना डेटा रिलीज किया है 2019 से 2021 के बीच में, और यदि हम 2021 में सबसे ज़्यादा क्राइम्स की बात करें, वीमेन के खिलाफ जो सबसे ज़्यादा क्राइम्स हुए हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो टॉप पर रहा है वो उत्तर प्रदेश रहा है, छप्पन हज़ार तिरासी केसेस रहे 2021 में। दूसरे नंबर पर राजस्थान है, उसके बाद महाराष्ट्र है। आपको बता दें सबसे कम क्राइम अगेंस्ट वीमेन ये हुए हैं नागालैंड में, उसके बाद Mizoram and then Goa. Union territories की बात करें तो सबसे ज़्यादा क्राइम हुए हैं दिल्ली में, और यदि हम मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ की बात करें उसमें भी दिल्ली फर्स्ट पोजीशन पर है। अगर हम पूरे देश की बात करें तो जो क्राइम्स हैं वीमेंस के खिलाफ जो क्राइम्स हुए हैं उनमें तेज़ी देखने को मिली है लगभग 15% की। इकतीस हज़ार छः सौ सत्तर रेप केसेस 2021 में रिपोर्ट किए गए, और रेप के मामले में सबसे ज़्यादा रेप जहाँ पर हुए हैं, ऊपर तो हमने उत्तर प्रदेश क्या पढ़ा, सबसे ज़्यादा क्राइम अगेंस्ट वुमेन। यदि हम केवल रेप की बात करें तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा हुए, उसके बाद मध्य प्रदेश और उसके बाद उत्तर प्रदेश। नागालैंड की बात करें तो सबसे कम रेप्स यहाँ पर हुए हैं, केवल 4 रेप्स, और उसके बाद आ, उसके बाद है फिर सिक्किम। लक्षद्वीप की बात करें तो ये इकलौती ऐसी यूनियन टेरिटरी रही जहाँ पर किसी भी तरह का रेप इंसिडेंट नहीं हुआ है, ना ही कोई अटेम्प्ट इस तरह का किया गया। अगर हम नॉर्थ ईस्ट स्टेट की बात करें तो कई मामलों में काफ़ी आगे रहते हैं। अब देखिए नागालैंड, अब आप देखें तो हम लोगों की जो है जो एक सोच रहती है वो ऐसे रहती है कि नागालैंड है ना, नागालैंड के बारे में एक अलग सोच रहती है ना कि नागालैंड कैसा होगा राज्य, ऐसा वैसा ना, कभी हम लोग ऐसा प्लान बनाते हैं कि नागालैंड घूमने जाएं, है ना। लेकिन अगर आप वास्तविक रूप में नॉर्थ ईस्ट स्टेट में जाएंगे तो यहाँ की हॉस्पिटैलिटी, यहाँ के लोगों का व्यवहार काफ़ी अच्छा होता है।
ठीक है, ये मैंने अपने आप से महसूस भी किया है। तो नॉर्थ ईस्ट जो है काफ़ी ब्यूटीफुल राज्य हैं, यहाँ के लोग भी काफ़ी अच्छे हैं। तो ये एक चीज़ है जो कि उभर के सामने नहीं आई है, है ना। इधर नॉर्थ जो हम लोग रहते हैं, यहाँ की जो है जो देखने की जो आ, मतलब हम लोग का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो थोड़ा अलग है, चाहे वो साउथ के बारे में हो चाहे वो नॉर्थ ईस्ट के बारे में हो। इसी तरह से साउथ का नॉर्थ के बारे में जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो अलग रहता है, जबकि यदि जो रियल जो रियलिटी है वो वहीं जाकर पता चलती है। अच्छा, अब आप ये देखिए कि यदि हम ओवरऑल कन्विक्शन रेट देखें कंट्री में तो ये 28.6% रहा है रेप के लिए, जो कि 2020 में 29.8% था। और अगर हम कन्विक्शन रेट की बात करें अगेंस्ट वीमेन तो ये 25.2% रहा है 2021 में। ज़्यादातर जो केसेस हैं वीमेन के खिलाफ ये जो रजिस्टर हुए हैं ये क्रुएलिटी बाय हस्बैंड और हिज रिलेटिव्स के अंतर्गत हुए हैं 31.8%। उसके बाद assault on women with intent to outrage her modesty, और उसके बाद है kidnapping and abduction of women, और उसके बाद है रेप। आपको बता दें जो क्राइम रेट रजिस्टर किया गया है पर लाख वीमेन पॉपुलेशन 2021 में 64.5 है, 2020 में 56.5 था। Parliament of each country has passed government legislation in view of a pledge to reduce carbon emissions by 43% by 2030 and further bring it to zero by 2050. किस देश की संसद ने 2030 तक कार्बन उत्सर्जन को 43% तक कम करने और इसे 2050 तक शून्य करने की प्रतिज्ञा के मद्देनजर सरकारी कानून पारित किया है? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है ऑस्ट्रेलिया। तो देखिए ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट ने एक गवर्नमेंट लेजिस्लेशन पास किया है, क्योंकि जो इसकी प्रतिज्ञा है, जो इसने प्लेज किया हुआ है कि 2030 तक हम कार्बन एमिशन को 43% तक रिड्यूस कर देंगे और 2050 तक 0% कर देंगे, तो उसी के लिए एक लेजिस्लेशन यहाँ पर पास किया गया है। Which of the following has launched Agri Bazaar Kisan Safalta card? निम्नलिखित में से किसने एग्री बाजार किसान सफल सफलता कार्ड लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन डी है एग्री बाजार। तो देखिए एग्री बाजार जो कि एक प्राइवेट सेक्टर इलेक्ट्रॉनिक एग्री मंडी है, इसने एग्रीकल एग्री बाजार किसान सफलता कार्ड लॉन्च किया है। तो फार्मर्स जो हैं वो pre and post harvest farm requirements अपनी पूरी कर सकते हैं, जो एक्सपेंसेस हैं उनको पूरा कर सकते हैं और फाइनेंस अपनी प्राप्त कर सकते हैं इस एग्री बाजार से किसान सफलता कार्ड से। तो दस हज़ार से पचास हज़ार रुपये तक की फाइनेंसिंग ये ले सकते हैं with a twelve month repayment period. The National Mission for Clean Ganga organised Himalayan Diwas on which day? National Mission for Clean Ganga ने किस दिन हिमालयन दिवस का आयोजन किया? सही आंसर ऑप्शन बी है नाइन्थ ऑफ SEPTEMBER. तो देखिए National Mission for Clean Ganga इसने हिमालयन दिवस को 9 सितंबर को ऑर्गेनाइज किया गया है। किसके साथ मिलकर? नवला फाउंडेशन के साथ मिलकर। आपको जानना चाहिए 2022 में इसका थीम रहा Himalayas will be safe only when the interest of its residents are protected. आपको जानना चाहिए 2015 में जो तब के हिमा तब के जो उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर रहे, शायद हरीश रावत थे, तो उनके द्वारा डिक्लेयर किया गया था ये दिन Himalaya day. The Union government has decided to hold a year-long commemoration of the liberation of the erstwhile princely state of Hyderabad from the Nizam's rule. On what date was Hyderabad liberated? केंद्र सरकार ने हैदराबाद की तत्कालीन रियासत को निज़ाम के शासन से मुक्ति दिलाने के लिए एक साल तक स्मरणोत्सव आयोजित करने का निर्णय लिया है। हैदराबाद किस तारीख को आज़ाद हुआ था? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है सितंबर 17, 1948। देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट एक साल का पूरा सेलिब्रेशन मना रही है क्योंकि हैदराबाद स्टेट लिबरेशन को 75 साल पूरे हो रहे हैं और 17 सितंबर को ये इनोग्रेट किया गया किया जाएगा इवेंट। होम मिनिस्टर अमित शाह के द्वारा ये चीफ गेस्ट रहेंगे। आपको बता दें जो पूरा इवेंट है हैदराबाद स्टेट लिबरेशन इवेंट, ये 17 सितंबर से 17 सितंबर 2022 से 17 सितंबर 2023 तक चलने वाला है, एक साल तक। आप सभी जानते हैं कि जो हैदराबाद स्टेट है, the state of the Hyderabad, ठीक है, ये निज़ाम रूल के अंतर्गत आता था और इसको पुलिस एक्शन द्वारा भारत द्वारा इसको अनेक्स किया गया, ठीक है, पुलिस एक्शन द्वारा, और इसका ऑपरेशन था ऑपरेशन पोलो। पूछा जाता है कई बार ऑपरेशन पोलो के बारे में, जो कि सितंबर 17 1948 को पूरा हुआ। अच्छा, साथ ही यूनियन कल्चर मिनिस्टर और MP from Secunderabad जी किशन रेड्डी। देखिए, कल्चर मिनिस्ट्री से संबंधित कई सारे Current Affairs आते रहते हैं, यूनेस्को से संबंधित या फिर और कोई, तो जी किशन रेड्डी का ट्वीट ही आता है सबसे पहले, जो फिर मीडिया रिपोर्ट्स वगैरह अपना लिखते हैं वो रिपोर्ट। तो जी किशन रेड्डी काफ़ी चर्चा में रहते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पर अपने आप लिखा है ये एमपी फ्रॉम सिकंदराबाद, सिकंदराबाद से एमपी है, याद रखिएगा। एग्जाम में कब क्या पूछ ले कुछ पता नहीं चलता है। तो जी किशन रेड्डी ने यहाँ पर भी जो सीएम है तेलंगाना के, कर्नाटक के और महाराष्ट्र के, इनसे कहा है कि जिस दिन 17 सितंबर को आप लोग भी अपने यहाँ स्टेट्स में जो है इस तरह के इवेंट्स ऑर्गेनाइज कीजिएगा। तो जी किशन रेड्डी क्या है, यूनियन कल्चर मिनिस्टर हैं और एमपी हैं सिकंदराबाद से। Laxman Narasimhan has been appointed the CEO of which multinational franchise chain. Laxman Narasimhan को किस बहुराष्ट्रीय फ्रेंचाइजी श्रृंखला का सीईओ नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है स्टारबक्स। तो देखिए, कॉफ़ी जायंट स्टारबक्स, इसने long time PepsiCo executive Laxman Narasimhan को अपना नया सीईओ अपॉइंट किया है। ये एक अक्टूबर से अपना कार्यभार संभालेंगे और आप सभी जानते हैं जो स्टारबक्स है इसका हेडक्वार्टर्स सिएटल यूनाइटेड स्टेट्स में है। इससे पहले ये रैकिट के सीईओ भी रह चुके हैं। Which city hosted the Quad senior officers meeting on September 5 to 6? पाँच से छः सितंबर को क्वाड वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक की मेजबानी किस शहर ने की है? सही आंसर ऑप्शन सी है न्यू दिल्ली। तो देखिए, क्वाड सीनियर ऑफिशियल्स मीटिंग पाँच से छः सितंबर 2022 को न्यू दिल्ली में हुई है। ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान, यूएसए की जो फॉरेन मिनिस्ट्रीज के जो सीनियर ऑफिशियल्स हैं इनकी ये मीटिंग रही।
Which former East Bengal and Mohun Bagan goalkeeper was appointed the president of All India Football Federation? किस पूर्व पूर्वी बंगाल और मोहन बागान के गोलकीपर को अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन बी है कल्याण चौबे। तो देखिए former Mohun Bagan and East Bengal goalkeeper Kalyan Chaubey ये नए All India Football Federation president बनाए गए हैं। इन्होंने बाईचुंग भूटिया को 33 टू 1 से हरा दिया है। आपको जाना चाहिए भारतीय जनता पार्टी के लीडर हैं वेस्ट बंगाल से, और पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई फॉर्मर नेशनल टीम प्लेयर जो है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का प्रेसिडेंट बनाया गया है। AIFF की बात करें तो हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है, सेक्रेटरी जनरल साजी प्रभाकरन है। स्थापना 23 जून 1937 को हुई थी। According to the data released by Union Agriculture Ministry, the decrease in the area of cultivation is 22.90 lakh hectares, 5.62% less than the area covered in 2021. केंद्रीय कृषि मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार किसकी खेती के क्षेत्र में कमी 22.90 लाख हेक्टेयर है, जो 2021 में कवर किए गए क्षेत्र से 5.62% कम है। सही आंसर ऑप्शन सी है पैडी। तो देखिए यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर द्वारा एक डेटा रिलीज किया गया है, इसमें इन्होंने बताया कि जो पैडी कल्टीवेशन है उसमें 5.62% की जो है गिरावट देखी गई है, यानी कि 22.90 लाख हेक्टेयर्स एरिया जो है कम हुआ है यदि हम पैडी कल्टीवेशन की बात करें। ऐसा क्यों कहा? देखिए फिलहाल जो है पैडी जो है ये 383.99 लाख हेक्टेयर्स के एरिया में कल्टीवेट की जा रही है, जबकि लास्ट ईयर ये 406.89 लाख हेक्टेयर्स पर जो है कल्टीवेट की जा रही थी। तो कितनी की कमी हुई? 22.90 लाख हेक्टेयर्स की। साथ ही उन्होंने बताया कि पल्सेस का जो एरिया है उसमें भी काफ़ी डिक्रीज देखने के लिए मिला है। खरीफ सीजन में 129.55 लाख हेक्टेयर्स का कल्टीवेशन हो रहा है, इतने एरिया पर कल्टीवेशन हो रहा है, जबकि 2021 में ये 135.46 लाख हेक्टेयर्स पर हो रहा था। Troops from which Indian Army contingent participated in a multilateral strategic exercise Vostok 2022 held from 1 to 7 September 2022 in Russia. रूस में 1 से 7 दिसंबर, 7 सितंबर 2022 तक आयोजित बहुपक्षीय सामरिक अभ्यास वोस्तोक 2022 में किस भारतीय सेना दल से सैनिकों ने भाग लिया? सही आंसर ऑप्शन ए है गोरखा राइफल्स। देखिए एक multilateral strategic and command exercise Vostok 2022 ये 1 से 7 सितंबर तक रशिया में हुई है और एक्स सोवियत नेशंस जो हैं, साथ ही China, India, Laos, Mongolia, Nicaragua और सीरिया के जो ट्रूप्स हैं इन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है। भारत की ओर से इंडियन आर्मी कंटिंजेंट के ट्रूप्स यानी कि गोरखा राइफल्स ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है।
प्रीवियस Assignment Questions के आंसर देखेंगे। When was Wikipedia founded? 2001। The Vizhinjam port is located in which state? Answer is Kerala. Gabriel Boric is the president of which country? Answer is Chile. The Ganga Waters Agreement of 1996 was signed between India and which country? Answer is Bangladesh. Kristalina Georgieva is the managing director of which international organization? Answer is IMF. The Satluj Yamuna Link Canal issue is the focal point of water sharing dispute between which two states in India? Answer is Punjab and Haryana. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से फ्रेंड्स आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के Assignment Questions देखेंगे। When is the National Skyscraper Day is celebrated? World Physical Therapy Day is celebrated on which day? International Day to Protect Education from Attack is celebrated on which day? How many Grand Slam titles have William Williams sisters यानी कि Serena and Venus Williams won in doubles, यानी कि डबल्स में खेलते हुए इन दोनों जब आपस में ये डबल्स इवेंट में खेले तो इन्होंने कितने ग्रैंड स्लैम टाइटल्स जीते हैं। What was the theme for the World Nutrition Week 2022? The United Nations General Assembly in which year declared 5th September as the International Day of Charity? In August 2022, Indian boxer Vijendra Singh defeated which boxer of Ghana via knockout in the Jungle Rumble Pro Boxing fight at the Balbir Juneja Stadium in Raipur, Chhattisgarh? तो इन सात क्वेश्चंस के आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट किया कीजिए, ये आपके काम आएंगे Assignment Questions. साथ ही Current Affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो स्टूडेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.